जितने भी बड़े-बड़े philosophers हुए हैं, मिद्वान हुए हैं, दार्शनिक हुए हैं, उन्होंने एक बात बहुत common कहिए हैं, कि अगर हम खुश रहना चाहते हैं, तो हमें आज में जीना चाहिए हैं। इफ we want to live happy, we should stay in present. हलाकि present में रहना इतना आसान नहीं होता है, प्रिजिन ना आप past के बारे में सोच रहे हैं, ना future के बारे में सोच रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताओ, present में रहना इतना मुश्किल में नहीं होता है। सिर्फ आपको अपने thought process पे काम करना होता है। यह आपको 100% result भी देता है मैं आपके साथ एक छोटी सी स्टोरी शेयर करता हूँ एक बार सिकंदर महान सिकंदर जब पूरी दुनिया भी हकोमत करना चाहता था राज करना चाहता था Once upon a time he was passing from desert जब वो रेगिस्तान से गुजर रहा था all of a sudden he could see, एक सूफी बाबा उस वीराने में उस रेगिस्तान में लेटे हुए है and he was looking happy वो बहुत खुश नजर आ रहे थे ये नजरा देखकर वो रुका अपने घोडे से नीचा आया और बाबा के पास गया बाबा आप इस वीराने में इतना खुश बाबा ने उसे सिर्फ देखा और कुछ कहानी further सिकंदर एस संथिंग बाबा मैं आदी दुनिया जीत चुका हूँ और अभी आदी दुनिया जीतना चाहता हूँ आप मेरे लिए प्लीज धुआ कीजिए कि मैं पूरी दुनिया पर हकुमत कर सकूँ सिकंदर वोस टॉकिंग अबाट पास्ट एन फ्यूचर जब ये बात वो बाबा से कह रहा था बाबा ने कहा कि प्लीज मेरे सामने से हट जाए और सुरज की रौशनी को आने दीजिए सिकंदर एक साइड हटा and he could find कि बाबा अपने प्रिजेंट में है और सिर्फ वो उसी सुरज की वाज़ा से उसी प्रिजेंट उसी मोमेंट की वाज़ा से इतने खुश थे yes this is the power of living in present isn't it